अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे nihari. और nihari जो है सर्दियों में खाना बहुत अच्छा होता है, ये बॉडी को वार्म रखता है और इसमें जो सारे न्यूट्रिशन होते हैं वो भी हमें मिल जाते हैं। इसके लिए मैंने nihari के पीसेस को वॉश कर लिया है अच्छे से, उसका पानी भी थोड़ा ड्रेन आउट कर देंगे। उसके बाद से जो हमें स्पाइसेस चाहिए, ये सारे स्पाइसेस, खड़े स्पाइसेस चाहिए हमें, जिसमें मैंने लिया है दो तेज़पत्ता है, एक बड़ी सिनेमन स्टिक है और उसके बाद से दो बड़ी इलायची है, चार हरी इलायची है, दो बादियान का फूल है और ये हाफ जायफल भी है इसमें। उसके बाद से हमने ये शाही ज़ीरा लेना है और सफ़ेद ज़ीरा नहीं लेना है, शाही ज़ीरा में खुशबू अच्छी आती है तो हम शाही ज़ीरा लेंगे और सौंफ लेंगे। और ये गोल मिर्च है, ये काले मिर्च, सौंफ और ज़ीरा को हम वन वन टीस्पून लेंगे। तो इनको पहले हम रोस्ट कर लेंगे, ड्राई रोस्ट कर लेंगे किसी तवे पे या पैन पे। जब ये रोस्ट हो जाए तो हम इनको ठंडा होने के लिए साइड पे रख देंगे। उसके बाद से हम एक कुकर चढ़ा लेते हैं। कुकर में nihari जो है कम टाइम में पक जाएगा तो हम कुकर में ही पकाएंगे। तो इसके लिए हम कुकर में ऑयल डाल देंगे और उसके बाद से ये nihari के पीसेस को डाल देंगे। अब हम एक मिनट तक इसको ऐसे ही रोस्ट कर लेंगे, थोड़ा सा इसका पानी ड्राई हो जाए। अब उसके बाद से हम इसमें स्पाइसेस डालना शुरू करेंगे। इसमें जाएगा नमक, नमक जो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लेना। उसके बाद से इसमें हम डालेंगे एक एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। उसके बाद से लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून भर के है। उसके बाद से कोरिएंडर पाउडर लिया है जो कि डेढ़ स्पून है, यानी वन एंड हाफ टी स्पून है। उसके बाद से हम इसमें हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और हाफ़ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे इसमें। उसके बाद हम इसको तीन से चार मिनट तक अच्छे से भून लेंगे, जिससे कि मसालों का कच्चापन भी चला जाएगा और ये गोश्त भी अच्छे से भुन जाएगा। Nihari भुन जाने के बाद हम इसमें एक कप दही डालेंगे और उसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। दही को भी हमने मिला लेना है। तीन से चार मिनट लगेंगे। पहले ये पानी रिलीज़ करेगा और उसके बाद से ये थोड़ा ड्राई होना शुरू होगा। जब तक दही का पानी ड्राई हो रहा है, इसी बीच हम जो मसाले रखे थे रोस्ट करके, सारे स्पाइसेस खड़े हमने जो रखे थे उसको हम ग्राइंडर में पीस लेंगे, उसका पाउडर बना लेंगे। और अब इस पिसे हुए मसाले में से हम तीन स्पून मसाले जो है nihari के अंदर डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें से बचा लेंगे। अब जो है हमें इसको मिक्स कर लेना है। थोड़ा मिक्स करेंगे हम इसको एक से दो मिनट तक। उसके बाद से हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी जो है हमने बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और बहुत कम भी नहीं डालना है।
अगर हम इसमें कम पानी डालेंगे तो ये नीचे से चिपक जाएगा, जल जाएगा nihari, और ज़्यादा पानी डालेंगे तो ये गलेगा नहीं, जल्दी टाइम लगेगा इसको गलने में। इसलिए हमें पानी जो है एकदम मीडियम साइज़ डालना है, इतना डालना है कि ये सारा जो nihari का गोश्त है वो डूब जाए, उससे ज़्यादा पानी हमने इसमें नहीं डालना है। उसके बाद से इसको प्रेशर लगा देना है और thirty to thirty five minutes तक इसको अच्छे से प्रेशर लगाएंगे टाइम देख के। उसके बाद से हम इसको ओपन करेंगे, जब सारा इसका गैस रिलीज़ हो जाए उसके बाद हम इसको ओपन करके देखेंगे। इसको गलने में तकरीबन फोर्टी मिनट्स लगे हैं क्योंकि इसमें थोड़े बोन्स वाले पीसेस भी हैं। अब ओपन करने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। पानी दो से तीन ग्लास इसमें पानी डालेंगे और थोड़ा मिक्स कर लेंगे। अब जो है nihari की ग्रेवी के लिए हम एक पैन रखेंगे, उसमें तीन स्पून जो है हम घर का आटा, गेहूं का आटा डालेंगे, जिससे हम रोटी बनाते हैं। वो आटा डाल के हमने ड्राई रोस्ट कर लेने हैं। आटे को ड्राई रोस्ट करने के बाद हम जो है उसको बोल में ट्रांसफ़र करके उसमें थोड़ा पानी डाल के एक पेस्ट जैसा बना लेंगे इस टाइप का। और अब इस पेस्ट को जो है हमें nihari में डालना है। इससे ही nihari की ग्रेवी बनेगी और ये थिक भी हो जाएगा nihari. अब जो है इस टाइम हम गैस ऑन कर देंगे और स्लो हीट पे इसको दस से पंद्रह मिनट तक, जब तक कि इसकी ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाए उस टाइम तक हमने इसको पकाना है। देखें ये अब थिक होना स्टार्ट हो गई है। हमें बहुत ज़्यादा इसको थिक भी नहीं करना है, वरना ये वरना ये बाद में और थिक हो जाएगी ठंडा होने के बाद। बस इस टाइम पे हमने बंद कर देना है फ्लेम को। हमारी nihari रेडी हो गई है। जो है nihari में तड़का लगाने के लिए हम एक पैन ले लेंगे, उसमें जो है ऑयल डाल के ऑयल को हमने अच्छे से गर्म होने देना है। उसके बाद से बंद कर देना है फ्लेम को। उसके बाद हम इसमें जो है कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे एक चम्मच, और, और जो nihari masala हमने बचा के रखा था वो डाल के इसमें उसके बाद से हम तड़का लगा देंगे nihari में। उसके बाद से ढक देना है हमने और दस से पंद्रह मिनट के बाद इसको चेक करेंगे तो आपकी nihari जो है एकदम मार्केट जैसी होगी और ये खाने में भी बहुत ही लजीज होगी। उसके बाद आप इसको फ्राइड अनियन, कटे हुए अदरक और नींबू के साथ सर्व कर लें इसको। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।